Hello friends, welcome to MS360 तो friends, आगर आप एक computer user है, computer use करते हैं तो computer का motherboard के बारे में आपको जानना बहुत ही जरूरी है motherboard क्या है, कहाँ पर क्या install किया जाता है motherboard में, क्या connect किया जाता है तो आगे जाके भी वीडियो में details बताऊंगा, वीडियो को जरूर एन तक देखेगा friends तो friends, computer का motherboard एक बहुत ही important part होता है computer का क्योंकि computer का जितना भी hardware parts या electronic components होता है वो computer का motherboard के through connect हो पाता है जैसे कि computer का mouse हो गया, keyboard हो गया, या computer का monitor हो गया या RAM हो गया, प्रोसेसर हो गया, जितना भी parts होता है computer का hardware parts या electronic components होता है, वो motherboard से ही connect होता है एक दूसरे से तो computer का एक बहुत ही important part होता है motherboard और इसको हम लोग printed circuit board, PCBB भी बोलते हैं जैसे कि आप लोग यहाँ बहुत देख पारे एक motherboard रखा हुआ है तो अगर बात करें तो हर एक part के बार में तो पहले हम लोग बात करतें जो आप लोग को पीछे दिखाई दे रहा है इसको हम लोग बोलते है back panel port बैक पैनल या back panel port बोलते हैं तो इसमें आप लोग को बहुत दिखाई देगा तो जैसे कि यह दोनों port इसमें हम लोग क्या green जो है green color का इसमें हम लोग mouse install करते हैं या mouse को connect करते हैं इसके तुरू जो दूसरा port है, इसके थो हम लोग का करते हैं कीबोर्ड को connect करते हैं. जो purple color का है and next आता है ये port इसको हम लोग बोलते हैं parallel port, अगा हम हम आप computer में कोई भी printer ये scanner हम लोग connect करने चाहते हैं तो इसके थो हम लोग connect करते हैं and दूसरा जो पाण आता है ये है इता है, serial port या BGA port, जब हम लोग computer से computer में हम लोग हम लोग का monitor या LED, LCD हम लोग connect करते, तो इसके थूर हम लोग connect करते, आप लोग देख पाएंगे, आपको computer computer में एक blue color का cable होता है, जो कि इसके थूर monitor से connect किया जाता है, और फ्रेंस नेच्स आता है यह पाट, इसको बोला जाता है audio port जब हम लोग कंपीटर में कोई भी स्पीकर, कोई भी microphone जब हम लोग connect करते हैं, तो इसके थ्रू हम लोग connect करते हैं और फ्रेंस नेच्स आता है, यह दूनों port और यह port देख पाले हैं यहां पर दो हैं यहां पर दो हैं इसको बॉला जाता है USB port जब हम लोग कपूपीटर में कोई भी USB डिवाइस यूस करते हैं या इंस्टल करते हैं तो इसके थूह हम लोग इसको कनेक्शन करते हैं हिहां पर नियुक्त करें को कंप्यूटर में इंटरनेट करते है एंड कर।्प सेयं तब इसके दूसरा जैसे की बहुत सरे पाड अपको खुटा बोरा अलगे components दिखाई देगा उसमें से यह सब को हम लोग बोलते capacitor ओके यह सब को हम लोग बोलते capacitor अब यह आप लोग देख पार है यहां से यह जो पाड़ है computer का motherboard का इसको हम लोग बोलते CPU socket जहां पर computer का processor install किया जाता है जैसे मैं इसको open करके दिखा रहा हूं जैसे अब लोग देख पार है यह computer का processor तो इस processor को यहां पर install किया जाता है और इसको lock किया जाता है दिन इसके उपर में एक fan लगा हुआ राता है ओके तो इसको बोल जाता है computer का CPU socket mother board का CPU socket बोल जाता है जर्ड़ीन को सब्सक्क्राइब करता है इसको यह को बोटा जाता है हीम क्या तब देख कर लए है का मजर ते हीडी इन बात कर तो आप डेख बार है यहाँ पर दो बारा सा स्लोट है, इसको बोले जाता है रैम स्लोट, तो रैम स्लोट जहाँ पर हम लोग रैम इंस्टॉल करते हैं, जिससे आप देख पाने हैं यहाँ पर एक रैम है, इसको हम लोग यहाँ पर इंस्टॉल कर पाएंगे, इंस्टॉल कर सकते हैं, अगर आपको RAM Change करना है या RAM को increase करना है दूसरा कोई ज्यादा सा RAM लगना है तो आप लोग यहाँ पर RAM install कर सकते हैं अपको computer में जितना बी RAM होगा यह पोड जो है USB port, यह port जो है USB port, यह पोड है, यह कुछ extra आपको चाहिए होगा, तब आप क्या करेंगे, जो आपको 4 है यहाँ पर उससे ज्यादा लगेगा, तब आप लोग एक USB card जो मिलता है, उसको आप लोग यहाँ पर install कर सकते, ऐसे audio card, video card आप लोग extra यहाँ पर install कर सक जब आपको कोई भी computer में high graphics game या high quality games खेलते, तब आपको high graphics game के लिए आपको graphics card इंस्टॉल करने होता है extra से, तब आप लोग इसमें उसको install कर सकते, then friends आता है, यह जो आपको छोटा से दिखाए ज़रा है battery के जैसा, इसको बोला जाता है CMOS या CMOS battery, आपको computer में जो भी time, य date ठीक से काम नहीं कर रहा है, मतलब save नहीं हो रहा है, आपका CMOS battery खराब हो गया, okay, तो इसका काम होता है time and, basically इसका काम होता है time and date को update करना, then friends आता है, यह जो part आपको दिखाए ज़रा है, यह port, इसको बोला जाता है, power connector, इसके थुरू हम लोग computer का SMPS होता है, आप लोग CPU क cabinet है, cash है, उसका अंदर आप देख पाएगे, एक SMPS लगा हुआ रहता है, SMPS का केबिल इसमें connect किया जाता है, इसको power connector बोला जाता है, तो power connector के थुरू computer में, जित्ता हम है electronics component है, हर component में यह क्या करता है, power supply करता है, इसको बोला जाता है, power connector, and यह जो छोटा सा है, यह होए P4 connector, इस छोटा सा आप देख पह रही है, इसको बोल जाता है, P4 connector, and friends, यह जो slot है, इसमें हम लोग, hardix drive को connect करते हैं, इसके through, and friends, यहाप आप आप लोग देख पाएंगे, मेरे पास दो माउस है, एक माउस का कुछ ऐसा है, और दूसरा जो माउस है मेरे पास, यह माउस, इसक के भी लोगा माउस, उसको में हिया पर connect करूँगा, okay, and friends, तो यह जो मैं बताया, यह आपका computer का motherboard का basic कुछ चीज होता है, basic कुछ slot है, जो आपको जानना बहुत ही जरूरी है, तो वो मैं आपको बता दिया, and friends, आपको वीडियो कैसे लगा, जरू comments करके लिखेगा, अगर अच्छा लगा तो प्रीज लाइक कीजएगा, शेयर कीजएगा, and अगर आप अभी तर्म मेरे चनल को सब्सकाइब नहीं की, तो प्रीज सब्सकाइब कर दीजे, and उसी के साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लेजे, ताकि आने वाला ऐसे हार informative वीडियो का notification आपको मिलते ले So, friends, thank you for watching this video.